सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगे। सो, दोस्तों, जैसे कि मैंने अपने चैनल पर एक वीडियो डाली थी इसी zebronics स्पीकर से रिलेटेड, और टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं इनको अभी लगभग डेढ़ दो महीने से यूज़ कर रहा हूँ और उससे पहले से, तो इसका मुझे इसका रिव्यू बहुत ही मतलब बढ़िया लगा। तो अब ये जैसे घर में मतलब पड़े हुए हैं और यार इनको टांगना ही सबसे अच्छी बात है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कभी भी फाइव इन वन के साथ ना जाएं, क्योंकि यार देख रहे हो, मैं आपको तार तूर दिखाता हूँ अभी इनके, देखो तो यार ये एक बहुत बड़ा एक मतलब अपने आप में ही मैस है। मैं रिकमेंड करूँगा कि मुझे अच्छी डील मिल रही थी इसीलिए मैंने इनको परचेज़ कर लिया, लेकिन मुझे ऐसा पता होता था इतना बड़ा हेडेक भी है फाइव इन वन को कैरी करना, तो मैं इसको नहीं लेता, टू इन वन के साथ जाता। तो रिकमेंड करूँगा टू इन वन के साथ ही जाएँ। अच्छा, ये तो खैर अलग बात हो गई। अब मुझे इसको wall mount करना है, तो wall mount के लिए इसके लिए इसमें आए ये कुछ पांच कनेक्टर, इसके लिए नहीं आया, पता नहीं क्यों नहीं आया। ये जैसे आप देख सकते हैं फाइव इसके सब स्पीकर हैं, दो तीन चार पाँच, तो ये पांच आए हैं इसके साथ ये wall mount. तो आज की जो वीडियो वो इसी के लिए कि इन wall mount को कैसे कनेक्ट करते हैं, इसमें इनको दीवार पर कैसे टांगें, क्योंकि अगर ये ज़मीन पर रहेंगे मतलब टेबल टूल पर रहेंगे तो कोई शायद चूहा हुआ इसकी वायरिंग कट कर दे तो वो भी एक बेकार है, एक अननेसेसरी का मैस क्रिएट करते हैं। तो बेटर है इनको तो हवा में ही टांग दें, ठीक है ना। तो ध्यान रखें इस वीडियो का। और अभी मैं एक का बताऊंगा और ये पांचों के लिए ऑटोमेटिकली लागू हो जाएगा, ठीक है। तो अभी एक का बताने बताने वाला हूँ और ये सब पर लागू है। सो, हाँ तो दोस्तों, अब हम जानेंगे कि ये जो स्पीकर है अब इसमें हम इसको कैसे लगाएंगे, ठीक है। तो इसको जैसे मैंने आपको बताया ये इसमें इस तरीके से लग जाएगा। कोशिश करना आपको बिल्कुल इसको बिल्कुल बीच में लगाना है, बिल्कुल भी इधर उधर ना हो, ठीक है। बीच में लगा के आपको ये वाले जो पेच हैं, ये छोटे छोटे जो पेच हैं, ये लगाने हैं। पहले तो सबसे पहली बात यह है कि दोस्तों आपको इसी तरह से अगर आप इसको कसोगे चाइना पेच की तरह तो आपसे कसे नहीं जाएंगे। तो बेटर है कि आप इतना बड़ा सा ये एक चोबा लें और चोबा लेके इसको बिल्कुल बीच में करके, जितना आप एक्यूरेट देख सकें बिल्कुल बीच में करके ऐसे मतलब इस चोबे में इस तरीके से करके क्या बोलते हैं मार्किंग सेट कर लें, ठीक है। मार्किंग सेट कर लें, आपको कहाँ एक लगाने, I am sure आप समझ रहे होंगे। और मैंने इस तरीके से मार्किंग सेट की है। ये एक तो जैसे देखो आप देख सकते हैं ये, और दूसरा है ये, ठीक है। और मार्किंग सेट करने का ऐसा नहीं आप मार्किंग सेट कर लोगे और ये फिर कस लिया जाएगा, ये फिर भी नहीं कसा जाएगा, पता नहीं क्यों इन कंपनी वालों ने बड़ी गड़बड़ की। यहाँ को कुछ ऐसा करना चाहिए था डायरेक्ट लग जाए, लेकिन उन्होंने नहीं किया। तो आपको पहले इसमें इसको इसको पेज को इस तरीके से ठोकना पड़ेगा थोड़ा सा अंदर, इतना भी मत कर देना इस प्लायर की हेल्प से या किसी से की भी हेल्प से। इसको जैसे ही आप अंदर तक थोड़ा सा ठोकोगे ना तब जाके आप इस पेज को कस पाओगे। लेकिन मैं आपको मतलब ये मतलब थोड़ी सी वार्निंग ही दे रहा हूँ, इसको बहुत आराम से करना, क्योंकि ये आपसे फिर भी मतलब थोड़ा सा कसने में दिक्कत दे रहा है। इसको आहिस्ता आहिस्ता इसकी हेल्प से, पेचकस की हेल्प से इसको अच्छे से कसना, चार मुँह वाले की हेल्प से। अच्छे से कसने के बाद, अच्छे जैसा आपको पता पड़ गया कि हाँ मेरा ये वाला ये जो पेच है ये कसा जा रहा है अच्छे से, फिर आपको क्या करना है, इसको यहाँ पर लगाना है। लेकिन अब मुझे क्या करना है कि मैं इसको कभी निकालूंगा नहीं, मुझे इसे परमानेंट यहीं फिक्स करे रहना है। तो मैं क्या करूँगा, इसकी ये जो सरफेस है इसको हल्का सा रब करूँगा। रब इसलिए करूँगा क्योंकि काफ़ी चिकना है, और मैं रब इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं इसको फेविक्विक से अटैच करूँगा सबसे पहले। तो हल्का सा मैं इस पर फेविक्विक लगाऊंगा इस इलाके पे, और ऐसे ही इस पर लगा के इसको पहले मैं फिक्स कर दूंगा, देन मैं पेच लगाऊंगा। तो I am sure आप समझ गए होंगे क्या मतलब क्या कंप्लीट प्रोसेस है। तो सबसे पहले आपको इसकी मार्किंग सेट कर लेनी है कि हाँ बिल्कुल मिड में है कि नहीं। मार्किंग सेट करने के बाद ये जो मैंने जो चोबा जो दिखाया था, चोबे से आपको थोड़े से डीप होल करने हैं, थोड़े से डीप होल करने के बाद वो जो चाइना पेच है इसको कस के देख लेना है कि हाँ ये कस पा रहे हैं कि नहीं। फिर इस वाली सरफेस को थोड़ा सा रब करके इस पर हल्का सा फेविक्विक, हल्का सा अच्छे से फेविक्विक लगा के, और ऐसे ही इस पर फेविक्विक लगा के, तो फेविक्विक लगाने के बाद तब आपको इस पर चिपका देना है। चिपकाने के बाद आपको पेचकस से इसको कसना है, जिससे कि एकदम दुगनी ताकत आ जाए, कभी निकले ही ना, क्योंकि मुझे इसको निकालना नहीं है, हेड के इसको मैं कहाँ रखे फिरूंगा यार, बेटर है दीवार पर ही हवा में टांग दो। तो यही है इस वीडियो में, और उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। और इनकेस अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप मुझसे ज़रूर पूछ लें, क्योंकि मेरा मोटिव यही है कि हाँ भाई इसको मतलब जो जिस किसी के पास भी ये प्रोडक्ट है उसको मतलब अच्छे से उसका पूरा यूज़ कर सके। और जैसे कि आपको पता ही है zebronics का है और प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है, मतलब इसकी आवाज़ काफ़ी अच्छा है, 5.1 और 2.1 सब मोड के साथ आता है। और जब ये दोस्तों जब ये टंग जाएगा दीवारों पर तब मैं आपको बता दूंगा। बट हाँ, जो मेन जो वूफर है उसके लिए कंपनी ने कोई भी ऐसा माउंट नहीं दिया है, तो उसको तो मैं यार मतलब ऐसी कहीं ना कहीं रखने ही वाला हूँ हाल फिलहाल के लिए। जब उसके लिए भी कुछ ना कुछ मिल जाएगा, मिल ही जाएगा, बट अभी तो मैं रख ही दे रहा हूँ, जब मिल जाएगा तो उसको भी टांग देंगे। सो दोस्तों इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।